Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज की मेरी रेसिपी है थाली मैंने आज प्रिपेयर की थी। तो उस थाली में मैंने प्रिपेयर किया था kathal ki sabji, तो जिसे हम जैक फ्रूट भी कहते हैं। तो सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया था लगभग अढ़ाई सौ ग्राम मैंने यहाँ पे कटहल लिया है, जिसको मैंने कट कर लिया है। और दो मीडियम साइज़ के मैंने यहाँ पे आलू लिए हैं और तीन मीडियम साइज़ के टमाटर और तीन मीडियम साइज़ के मैंने यहाँ पे प्याज लिए हैं। तो जो प्योरे मैं बनाऊंगी उनमें मैं दो टमाटर का मैं प्योरे बनाऊंगी और एक टमाटर को मैं लंबा लंबा कट कर लूँगी। एक प्याज को मैं बारीक बारीक कट करूँगी और दो प्याज का मैं लहसुन और अदरक के साथ मिक्स करके पेस्ट बनाऊंगी। तो ये अदरक है, एक इंच का अदरक है और करीब 10 से 15 कलियां मैंने लहसुन की ली है, जिनको कि मैं प्याज के साथ ही पीसूँगी और एक पेस्ट बनाऊंगी। और यहाँ पे मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, जिनमें मैंने लिया है दो तेज़ पत्ता है और खड़े मसाले जैसे कि दालचीनी है ये, और एक बड़ी इलायची है और तीन से चार ये लौंग लौंग है। तो देखिए ये मैंने जो है लंबी जो खड़ी इलायची होती है, बड़ी इलायची, वो ली है मैंने। उसको मैं थोड़ा सा क्रश करके फिर तेल में डालूँगी। और ये दो से तीन लौंग है। तो सब्ज़ी की प्रिपरेशन के लिए सबसे पहले मैं kathal aalu को सिर्फ एक विसल आने तक पकाऊंगी, तो लगभग 80% ये कुक हो जाएंगे। उसके बाद देखिए मैं ग्रेवी की तैयारी के लिए आपको बताती हूँ। जैसे कि मैंने बताया था, दो प्याज का मैंने अदरक और लहसुन के साथ प्योरे कर लिया है, पेस्ट कर लिया है और एक प्याज को मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है और दो टमाटर को मैंने यहाँ पे पीस लिया है और एक टमाटर को मैंने लंबा लंबा कट कर लिया है। उसके अलावा मैं यहाँ पे दो एक मुट्ठी के करीब मैं मटर के दाने लूँगी और बहुत खूब सारा धनिया लूँगी मैं गार्निशिंग के लिए। तो अच्छा लगता है गार्निशिंग के लिए जब हम धनिया लेते हैं तो धनिया का फ्रेश फ्लेवर सब्ज़ी में बहुत टेस्टी लगता है। तो ये देखिए मेरी kathal aalu को मैंने यहाँ पे एक विसल आने तक पका लिया है, तो लगभग ये 80% कुक हो चुका है। बस इसको मैं हल्का सा भुनूंगी तेल में, थोड़ा भूरा होने तक भुनूंगी। तो यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल, सरसों तेल मैंने ले लिया है, एक बड़ा चम्मच मैंने सरसों तेल ले लिया है। इसमें मैं जो स्टीम किए हुए जो kathal aalu है उसको मैं भुनूंगी, तो जिससे कि जब हम ग्रेवी में आलू और कटहल को पकाएंगे तो ये टूटेंगे नहीं, इसीलिए मैं इसको यहाँ पे थोड़ा भूरा होने तक भुनूंगी। तो बहुत अच्छा इसमें टेक्सचर रहता है इनका ग्रेवी में और ये टूटते नहीं हैं जल्दी से। तो इस तरीके से देखिए मैं कम तेल में ही इनको भुनूंगी और इसी तेल में फिर मैं अपनी ग्रेवी की तैयारी करूँगी। तो फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी ये बनती है कटहल और आलू की। हम इसको rice के साथ, रोटी के साथ या पूरी के साथ, मतलब किसी के साथ भी ये बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन देती है सब्ज़ी। लेकिन मुझे ये rice के साथ पसंद है, स्टीम rice के साथ या ज़ीरा rice के साथ।
बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन ये रहता है इस सब्ज़ी का। तो यहाँ पे मेरे ये kathal aalu भुन चुके हैं, मैंने भूरा होने तक इनको भून लिया है। अब मैं इनको अलग कर लूँगी और ग्रेवी की तैयारी करूँगी। तो फ्रेंड्स, ये तेल मुझे थोड़ा ज़्यादा लग रहा है, इसलिए मैं थोड़ा सा तेल अलग कर रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें छौंक की तैयारी करूँगी। तो यहाँ पे मैंने ये तेल अलग कर लिया है और सबसे पहले मैं ऐड करूँगी, ये तेल मेरा ऑलरेडी गर्म है, तो सबसे पहले मैं ऐड करूँगी करीब वन फोर्थ टी स्पून मैं यहाँ पे जीरा का ऐड करूँगी, जीरा ऐड करूँगी, क्यूमिन सीड। उसके बाद मैं जो खड़े मसाले मैंने बताए थे आपको, तेज़पत्ता और इलायची और लौंग है, उसका मैं इस्तेमाल करूँगी। उनकी खुशबू जब तेल में आ जाएगी उसके बाद मैं इसमें जो कटे हुए प्याज है उसको मैं डाल दूँगी और भूरा होने तक मैं या ट्रांसपेरेंट होने तक मैं भुनूँगी। तो यहाँ पे मैंने प्याज ऐड कर दिया है, इनको मैं थोड़ा सा भून लूँगी। जब ये प्याज थोड़े से भुन जाएंगे तब उसके बाद मैं इसमें जो प्याज का जो पेस्ट हमने अदरक लहसुन का और प्याज का जो पेस्ट बनाया था उसको मैं इसमें ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पे मेरे प्याज ये भुन चुके हैं। अब मैंने यहाँ पे प्याज का जो है पेस्ट, प्याज और अदरक लहसुन का जो पेस्ट है वो मैंने ऐड कर दिया है। अब इसको भी मैं बहुत अच्छे से भून लूँगी और जब ये भुन जाएगा उसके बाद मैं इसमें थोड़े से मसाले डालूँगी। तो ये देखिए इस तरीके से मैं भून रही हूँ ये प्याज और प्याज का पेस्ट को। अब यहाँ पे मैंने वन फोर्थ टी स्पून के करीब मैंने हल्दी पाउडर ऐड कर दिया है। उसके बाद मैं लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ, तीखे लाल मिर्च है, तो तीखा आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। और ये धनिया पाउडर है। बस ये मसालों को मैं थोड़ा सा भून लूँगी। तो जब ये हम हमेशा मेरी कोशिश रहती है कि मसाले जो है मैं इस तरीके से प्याज या कोई पेस्ट हम प्योरे बनाते हैं उसी टाइम पे भुनूँ, बाद में ऊपर से डालने से इसका अच्छा टेस्ट नहीं आता है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च ऐड की है ये, तो इससे देखिए ग्रेवी का रंग कितना अच्छा आ रहा है। तो इसके बाद ये थोड़ा सा भुन के जो मटर के दाने हैं वो भी यहाँ पे मैं ऐड कर लूँगी। तो यहाँ पे ये मटर के दाने मैंने ऐड कर लिए हैं, इसको भी मैं थोड़ा सा भून लूँगी। और जब ये थोड़ा सा भुन जाएगा तो उसके बाद मैं टमाटर प्योरे जो है वो मैं ऐड कर दूँगी। तो इस तरीके से इसकी ग्रेवी बहुत ही अच्छी थिक ग्रेवी बनती है। आप इसको चाहे तो ड्राई भी रख सकते हैं इस सब्ज़ी को, या फिर इसको ग्रेवी अगर इसको करनी है rice के साथ कर खाने हैं तो इसको फिर हम थोड़ी सी ग्रेवी वाली सब्ज़ी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने जो खड़े टमाटर है वो ऐड कर दिए हैं। इसको मैं ज़्यादा नहीं पकाऊंगी क्योंकि ग्रेवी में ये टमाटर पक जाएंगे। तो ये टमाटर, खड़े टमाटर डालने के बाद मैंने यहाँ पे ये प्योरे डाल दी है। तो इसको भी मैं थोड़ा सा भून लूँगी, इसको थोड़ा सा ढककर मैं पकाऊंगी। इसमें और कुछ मैं ऐड नहीं करूँगी, बस मुझे सॉल्ट ऐड करना है जो कि मैं बाद में इसमें ऐड करूँगी। थोड़ा सा भुन जाएगा ये, देखिए अब यहाँ पे इस तरीके से मैं भुनूँगी। तो जैक फ्रूट फ्रेंड्स बहुत ही हेल्दी जो है सब्ज़ी और बहुत ही हेल्दी फ्रूट के तौर पे खाया जाता है इसको।
तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको ढक कर अब मैं इसको थोड़ा देर के लिए पकाऊंगी। ये अब मैं चेक कर लेती हूँ मेरी ग्रेवी जो है पक चुकी है क्या। तो लगभग मेरी ग्रेवी ये तैयार है। तो यहाँ पे देखिए मेरे मटर के दाने भी जो है पक चुके हैं ग्रेवी में। तो ये मेरी ग्रेवी लगभग रेडी है फ्रेंड्स। इसमें अब मुझे कुछ नहीं करना है, जो कटहल और आलू मैंने भून के रखे थे वो मैं इसको ऐड कर दूँगी इसमें, और थोड़ा सा सॉल्ट मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर दूँगी। अगर आप चाहते हैं तो इसको ऐसे सूखी सब्ज़ी के तौर पे भी रख सकते हैं, लेकिन मैं आज rice के साथ इसको बनाऊंगी इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। तो यहाँ पे मैंने देखिए टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे नमक डाल दिया है। तो ये इस तरीके से भी आप खाई जाती है सूखी सब्ज़ी के तौर पे, लेकिन मैं इसमें थोड़ा पानी ऐड करूँगी, मुझे rice के साथ खाने हैं इसीलिए। तो यहाँ पे बस इसको पानी ऐड करके फिर थोड़ा देर के लिए मैं इसको ढककर और थोड़ी देर के लिए पकाऊंगी। तो ये मेरी आज की रेसिपी kathal ki sabji मैंने बनाई है फ्रेंड्स। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरी सब मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, और अगर पसंद आई मेरी सब्ज़ी तो उस पर लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है तो इस सब्सक्राइब करने के बाद उसको बेल आइकन आप दबा दीजिए ताकि मेरी कोई भी रेसिपी आए तो आपको तुरंत पता चल जाए। तो ये देखिए मैंने ढककर थोड़ा देर के लिए स्टीम यहाँ पे करने के लिए रख दिया था। ये सब्ज़ी मेरी रेडी हो चुकी है, तेल इसमें ग्रेवी में ऊपर आ चुका है और 80% ऑलरेडी कुक हो चुका था। ये kathal aur aalu अभी अच्छे से पक चुके हैं। तो इस तरीके से देखिए मेरी सब्ज़ी, ये मैं कटहल भी आपको दिखा रही हूँ, ये कटहल भी पक चुका है और आलू भी इसमें पूरी तरीके से पक चुके हैं। तो फ्रेंड्स ये मेरी आज की रेसिपी थी। बस इसमें मैं थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करूँगी और गार्निशिंग के लिए मैं इसमें हरा धनिया ऐड करूँगी। तो ये मैंने यहाँ पे इसमें गरम मसाला ऐड कर दिया है और मेरी सब्ज़ी जो है पूरी तरीके से तैयार है। गार्निशिंग के लिए बस मैं इसमें धनिया ऐड कर दूँगी और गर्मा गर्म आप इसको rice के साथ या रोटी के साथ खा सकते हैं। तो अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरीके से आज मैंने अपनी लंच की थाली प्रिपेयर की है। इसमें मैंने rice रखा है और सैलेड के साथ और बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन ये लगता है प्याज के साथ। ये मेरी kathal ki sabji इस तरीके से मैंने रेडी की। Thanks for watching. Please मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.